अपनी जब तक consciousness वापस उसी state पे नहीं आता, तब तक वो आपको बार बार नीचे भेशते रहेगा किसी ना किसी frequency में आपकी body है, किसी ना किसी frequency में आपका thought है, किसी ना किसी frequency में emotions है, किसी ना किसी frequency में आपका unlearned part है, आपका karma है तो जब तक ये कर्मा है तब तक सोल वापस बॉडी में आती है या भटकती है दो चीज़ है जैसे कल आंटी ने बताया कि 72 hours है आपके पास 72 hours के बाद भी अगर आपने नहीं लिया तो फिर आप भटकते रहोगे तो ये चीज कर्मा यहां से start होता है कि कर्मा का मतलब क्या है कि कुछ तो है सोल के साथ जो 100% consciousness में नहीं है कुछ तो है या thought है या desire है या emotions है या कुछ तो action लेनी है उस सोल को physical form में लेके जिसे हम बुलते हैं यार इसे तो मैं राजा होता तो अच्छा होता ऐसे गरीब ही में तो नहीं मरता तो फिर एक राजा बनने के लिए इंपर्थ होता है यार इसे तो गरीब होता तो अच्छा है राजा बनके तो मैं कभी जी नहीं पाया अच्छे तो एक गरीब बनके मतलब कल जैसे उन्होंने बताया कर जो question था आपका कि क्यों है न कोई आदमी ऐसा सोचेगा मैं गरीब बनू क्या है इंसान हमेशा है न experience के बाद polarity वाले second thought को create करता है experience के बाद कैसे मैं आपको बताना हूँ बहुत धूप है आप क्या बोलोगे बारिष चाहिए आप मोलोगे न समर सीजन में क्या हो या चल्दी बारिष हो और बहुत बारिष है अभी आप क्या सोचोगे या बारिष बंद हो नी चाहरी या बाहर निकले की सब लोग टोकते हैं सब लोग मुझे आने मारते हैं कितना वह सूखिया अभी तक शादी निक के हैं है हुगाट पाइव पैंट तब तक वह ग्रैविटेशनली नीचे आता है क्योंकि ऊस्वें कुछ तो पार्टिकल्स उसके साथ अठेश्ट है कुछ तो कार्मिक लेयर उसके साथ अठेश्ट है जिसको वो फुल्फिल करने के लिए आप से कोई ना कोई लेवल पे आपको बर्थ दिलाते रहेगा